लोगों को आप पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसी गंट्री से लागे हिंदुस्तान में कहां रखेंगे दिल्ली, बॉम्बे, भोपाल, जगा कहां है उनको नौकरियां क्या देंगे मुझे एक बात बताएं आप मेंसे किस-किस के पास अच्छी नौकरियां कोई एक मिनिट आप क्या एंप्लॉइमेंट देंगे वो खाएंगे क्या वो पहनेंगे क्या एक तो हमारे पास वोट करने के लिए अलग काड़ है आधार का क्या यूज है डिमॉनिटाइजेशन क्यों हुई अगर हम एक चाय बनाने वाले को देश पकड़ा देंगे तो यह होगा हम सबसे सबसे बड़ी गलती यह हुई है कि हमने जिस गवर्मेंट को इलेक्ट किया है इट इस बाइट इस इन दे फेस तो क्या आपने मानती एक मजूद प्रदान मंत्री देश को मिलें और मजूद ह तो में मोटा है मुझेख यह तो का में चुद्री आपको कि आपको लगता है कि ऑप कर दो मतृद की फीरों पोलिस कर क्या रही यह जे जोडेश्री का देश बाइस्पर एक यह कर शगर रही है मैं ल essa'll को प sampah में को सभी यसी घ्मेल्या ने जोबस्थ को परती यह कहते हैं पूरी पूरी रात बैठके उन पॉलिसी को बनाते हैं, हम study करते हैं, हम research करते हैं और हम implement करते हैं, तो तुम हमें बता हो कि हम क्या कर रहे हैं, और हम जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बिल्कुल गलत नहीं है, कोई मज़े बता दे कि यह गलत है, मैं तो आपको मूर्स कम जुग आपने पूलिस का अभी नाम लिया कि पूलिस के अकर रही है, जैसे जन्यू की घटना होई है, कहीं नहीं पूलिस के एक बड़ा आरोप लग रहा कि पूलिस ने ठीक से काम नहीं किया, तो देखे मैं आपको एक बात बताती हूं, मैं फादर इस पुलिसमान, आइम अ कश् कानवरी की रात को और शाम में क्या हुआ है, मैं बिलकुल कंडेम करती हूं उस हरकत को, पंद्रा को आप जामया के अंदर आते हैं, I was a part of the protest, आप अंदर आते हैं, बच्छों को लाठी चार्ज करते हैं, आप कहते हैं कि हमारे पास पर्मिशन थी, और फिर जब पास्तारी को आप युनिवर्सिटी के अंदर जाते हैं, आप गुंडों को रोक नहीं सकते हो, प्रॉपर्टी वांडलाइज करने से, पिकस आपको पर्मिशन चाहिए थी, आपको क्या लगता है, जो बच्चे राद राद बढ़ भैटके पढ़ रहे हैं, जो लाइफ जी रहे हैं, हम लोग कॉलिज स्टूडेंट्स हैं, हमने इतनी जिन्दगी नहीं देखी, लेकिन हम बेवकूफ तो नहीं हैं न, आप हमारे मूँ पे आके हमको बता रहे हो, कितना और बेवकूफ बनाओगे जन्ता हैं, लोग यह तो जान दें कि पुलिस तो सरकार केंडर में होती है, और जैसे सरकार आदेश करेंगी, वैसे पुलिस काफ करेंगा, इस वोल्ड वर थी, सारी फोर्स एक बंदा कंट्रोल कर रहा है, जुटीशेरी को एक बंदा कंट्रोल कर रहा है, यह वो वक्त है, जब दुनिया खतम होगी, जब यह देश खतम होगा, अब भी अगर लोग यह देश करेंगे, तो देश खतम होगा, आप हिंदु मसल्मान को बाट रहे हो, this is the most sick thing one can do, कहीं न कहीं जो आप यह चीजे बीजेपी कर रहे चाहे हैं, दारह 370 हो, 3 तालाख हो, मैं आपको एक बास बदाती हूँ, मैंने कल राद में बाट के बीजेपी का मैनिफेस्टो पड़ा है, बीजेपी के मैनिफेस्टो में 13 चाप्टर है, बीजेपी के मैनिफेस्टो में 13 चाप्टर में, स्टार्टें के 10 चाप्टर में, development, women, safety, health issues, कहीं पर कुछ नहीं है, वो सब 13, 14 चाप्टर में आता है, उनके हमने जिस सरकार को इलेक्ट किया है, उसके मैनिफेस पड़ी ही नहीं, हमें नहीं पता था, अब जब जाके मैने पड़ा तो मुझे रियलाइज हुआ कि women safety और development ये तो इनके issues ही नहीं है, इनको तो कुछ और ही करना है, इनको तो मजे लेने है, तो ये इनके कभी इनका concept ही नहीं था ये, women safety और ये, आप मुझे एक बास आपको रात में अगर आपकी कोई बहन है, है आपकी बहन, आप उसको रात में दो बज़े निकलने दो के भार, आपको जड़ लगता है, पहले भी निकलने दे सकते थे, सरकार की बाद छोड़ो, आप दे सकते हैं रात में दो बज़े अपनी मा को अकेले सड़क पर निकलन तो आप बताए मुझे कि इस देश में रह रह रहा है जिस देश में पुलिस घटना के आदे घंटे के बाद पहुंचे और युनिवर्सिटी में शाम के 6 बज़े ही बहुंचा बच्चो को कब ख़़ए पूरी इस्तिती बनी हो यह कहने के जो पिछली गवर्मेंट रही है उनके कारण यह ऐसी इस्तिती बनी है टाइम लगेगा इस अधर में मुझे अगर मेरे माबाप का मुझे कॉल है और मैं उनको बोलू मैं प्रोटेस्ट में हूं तो उनकी जान खतम होने को ना है क्योंकि इस वक्त सब को पता है जो लोग बाहर निकल के बात कर रहे हैं दिस इस यूसाइड वट वी आ टोइंग इस यूसाइड हमना ही जान के हमारी गर्दनों पर तल्वार लटक रही हो हम कब मर सकते हैं बट इसका है मतलब निया न हम बोलना मंद कर दें इस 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 दि जिस उमर में उनके हाथ में पेंसिल किताब पकड़ानी चाहिए आप उनको मंदर मस्जच सिखा रहे हो ये हिंदुस्तान का फ्यूचर ये जो आप देख रहे हो ना सरकार तो कहने के कहरें कि हम भिजगुरू बनाएंगे सदेश को डवलाप कंट्री बनाएंगे और आपके दिसेंबर में मेरे एकजाम होने था मैं सड़क पर खड़ी हूं बहुत वैलाप होगई कंट्री मुझे मेरी डिगरी खत्रमें लग रही है मैं लोग कर रही हूं ठीक मुझे अपनी डिग्री यूजलेस लगती है क्या फाइदा है से डिग्री का मोधी जी ने कॉंस्टिट्यूशन की कसम खाई थी कॉंस्टिट्यूशन को बरभाद करने की नहीं I am sorry क्या है यह आप लोगों को लाने की बात कर रहे हैं रखोगे कहां अपने लोग आपसे खुश नहीं है उनकी बिचारदारा एंसी है वो लोग इस चीज़ पर काम करना चाहते नहीं बात तो है नहीं वो तो चाहते यहीं थे देखो मैं आपको एक बात वजाती हूँ आप मैंसे किसको पता है बीजेवी का एवल्यूशन कैसे हुआ बीजेवी पार्टी बनी कैसे कि सेवेंटीज के टाइम पर जब एमर्जेंसी आई थी तब एबीवीपी ग्रूप बनाया था अरुन जेटली सर ने जब वो डियू म बेसिस पे अपनी पाटी को इस्टाबिश कर रहें ना वन डिफ्रिंस जब उनकी पाटी थी इंद्रा गांदी ने उनके ओपर ना पुलिस वाले चोड़े और मैं पुलिस वाले छोड़ना बोलूंगी पिकस्टों से कम नहीं है इस वक्त ना उनके ओपर थोड़ेगा या उनके ओपर डंडे बरसाएगा, in fact उन्होंने जै प्रगाश दरायन को उठा के एक पूरी गवर्मेंट गिरा दी, और आप हमें बता रहे हो कि आप क्या कर रहे हो, हमारे पास दिमाग है, हमारे पास एजुकेशन है, and that is our weapon, we use it, हम हेटरेड नहीं फैलाते हैं, हम पढ़ते ह we teach and we preach, this is what we do